Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज हम करेंगे class 12 macroeconomics चैप्टर हमारा होगा national income and related aggregates. Topic हम करेंगे domestic income and national income. But वो टॉपिक करने से पहले हमारे लिए एक छोटी सी टर्म जाननी बहुत जरूरी है, domestic territory क्या है। सो domestic territory, जैसे कि नाम आप पढ़ पा रहे हैं, आपके दिमाग में सिर्फ ये बात आ रही होगी कि इंडिया के अंदर का जितना भी एरिया है वो सभी domestic territory में आता है, लेकिन ऐसा नहीं है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। तो पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Geographical area administered by government where persons, goods and capital circulate freely. यानी वो ज्योग्राफिकल एरिया, वो लैंड जहाँ पे हमारा गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेशन है, पूरा हमारा गवर्नमेंट का राज है, और वहाँ पे लोग हो, पर्सन्स हो या कोई गुड्स हो, कैपिटल हो, आसानी से सर्कुलेट कर सकती है। अब जैसे कि मैं हूँ, आप हैं, हम लोग दिल्ली में हैं, हम मुंबई में जा सकते हैं, यूपी में जा सकते हैं, पंजाब में जा सकते हैं, या कुछ गुड्स हैं हमारे पास, हमें उन्हें कहीं मूवमेंट करानी है तो हम इजीली करा सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई हमसे नहीं पूछेगा। तो ये इंडिया का जो अंदर का लैंड हो गया वो हमारी domestic territory होगी। अब आप सोच रहे होंगे कि और क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, आगे बताती हूँ। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे we have freedom of circulation in Indian embassy located abroad. Suppose abroad मतलब किसी फॉरेन कंट्री की बात कर रही हूं मैं, ठीक है, इंडिया को छोड़ के जो भी कंट्री बची। सपोज कोई कंट्री है, यूएस है, उसमें एक इंडियन एम्बेसी है, तो हमें वहां फ्रीडम ऑफ सर्कुलेशन है, भाई हम आराम से उधर जा सकते हैं, आ जा सकते हैं, हमारी एंट्री पे कोई बैन उधर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या होता है, they are the part of domestic territory of India, तो वो इंडिया की domestic territory का पार्ट माना जाएगा। लेकिन सपोज इसी का अपोजिट, इंडिया के अंदर क्या है, एक फॉरेन एम्बेसी है, सपोज इंडिया में एक जर्मन की एम्बेसी है, लेकिन क्या होता है, we do not have freedom of circulation, हमें वहां पे ऐसे ही बेवजह ऐसे ही घूमने की इजाजत नहीं है, हम नहीं जा सकते हैं उधर, फ्रीडम ऑफ सर्कुलेशन हमें नहीं है। तो क्या माना जाएगा, they do not come under domestic territory of India, तो वो इंडिया की domestic territory के अंदर नहीं मानी जाएगी। और एग्जाम्पल देखते हैं, ships and aircraft owned and operated by normal residents. अभी कोई हमारे देश का ही नॉर्मल रेजिडेंट है, सिटीजन है, उसका शिप या एयरक्राफ्ट कुछ भी है, प्लेन है, शिप है, वो किसी और कंट्री में उड़ा के ले जाता है, जैसे यूएस में ले गया या यूएस से कहीं और दूसरी कंट्री में ले गया, तो वो प्लेन चाहे किसी की भी कंट्री में चला जाए, कोई भी domestic territory में चल जाए, वो रहेगा हमारी कंट्री का प्लेन और domestic territory ऑफ इंडिया ही माना जाएगा। चलो हो गया domestic territory ऑफ इंडिया। आगे अब बढ़ते हैं, देखते हैं national income के बारे में और domestic income के बारे में। सो national income तो हम वैसे भी पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बारी फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ ताकि इन दोनों का अच्छा सा कंपैरिजन हो जाए।
Sum total of factor incomes generated by normal residents of a country. यहाँ पे वर्ड आया नेशनल, तो नेशनल मतलब पूरे जो हमारे नॉर्मल रेजिडेंट्स की बात करी जा रही है, जो पूरे इंडिया के निवासी हैं, है ना। तो जो भी फैक्टर इनकम, जो भी पैसे कमाए जाएँगे हमारी नॉर्मल रेजिडेंट्स के द्वारा, हमारे सिटीजन्स के द्वारा, वो कहलाई जाएगी national income. चाहे वो कहीं रह के भी कमाई हो भाई पैसे, चाहे domestic territory यानी अपने इंडिया के अंदर रह के कमाया हो, आउटसाइड domestic territory यानी बाहर रह के कमाया हो, लेकिन कंडीशन ये है कि वो हमारे नॉर्मल रेजिडेंट्स होने चाहिए। इसको याद करने का ये तरीका है, जैसे नेशनल है, नेशनल मतलब अपनी इंडिया की बात हो रही है, तो नॉर्मल रेजिडेंट्स अपने इंडिया के ही सिटीजन्स माने जाते हैं, ठीक है। तो अगर इंडिया के सिटीजन्स, नॉर्मल सिटीजन्स कुछ भी फैक्टर इनकम कमाएँगे, चाहे वो अपने देश में रह के कमाए, चाहे हमारी domestic territory के बाहर रह के कमाए, वो सभी national income में आएगी। अब बात उठती है कि domestic income क्या है। आप तो बोलेंगे अरे नाम तो एक जैसे ही लग रहे हैं, सिमिलर लग रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। Sum total of factor income generated within domestic territory of India. अब यहाँ पे लर्न करने का तरीका है, यहाँ डोमेस्टिक आ गया ना, तो इसका मतलब जितना भी पैसा इनकम कमाई जाएगी domestic territory में, यानी हमारी territory में, हमारी कंट्री में, या फिर जो मैंने यहाँ नीचे एग्जाम्पल दिए थे आपको, वहाँ पे रह के जितना भी पैसा कमाया जाएगा वो सभी domestic income का ही पार्ट आएगा, चाहे वो पैसा किसी ने भी कमाया हो, फर्क नहीं पड़ता, चाहे किसी नॉर्मल रेजिडेंट ने कमाया हो, चाहे किसी नॉन रेजिडेंट ने कमाया हो, ठीक है। नॉर्मल रेजिडेंट वो होते हैं जो हमारी कंट्री में एक साल या एक साल से ज्यादा रहते हैं और उनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट हमारी ही कंट्री में होता है, और जो बाकी बच गए वो हो गए नॉन रेजिडेंट, है ना। चलो इसी के साथ आपका ये टॉपिक खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.